हेलो फ्रेंड्स, आज हम पौधों की कटिंग लगाएँगे। तो मैं आपको बताऊँगी कि कौन कौन से पौधों की हम कटिंग लगा सकते हैं। तो वो कटिंग हम किस तरह से लगाएँ तो ताकि वो सौ परसेंट हमारी कटिंग है जो लग जाए। तो हम इन पौधों की जैसे गुड़हल हो गया और जैसे कनेर की कटिंग हम लगा सकते हैं, बोगनविलिया की कटिंग हम लगा सकते हैं और जैसे फल वाले जो पौधे होते हैं अमरूद और अनार के कटिंग हम लगा सकते हैं। तो पहले हमें थोड़ी सी इनकी ये पहचान कर लें कि चार पाँच महीने जो है थोड़ी सी पुरानी टहनी को हम देखें तो थोड़ी सी वो टहनी है वो हम पेंसिल की जितनी की लंबाई की हम काट लें और थोड़ी वो ब्राउन सी कलर की होनी चाहिए। तो इस तरह से हमने ये कटिंग मैं काट रही हूँ। तो इसको मैं दिखाऊँगी, ये थोड़ी सी इसका कलर जो है वो ब्राउन होना चाहिए। तो इस तरह से मैंने ये कटिंग ले ली। तो हम इस कटिंग को जैसे सारे पौधों की हम फूल वाले पौधे, फल वाले पौधे सबकी कटिंग लगा सकते हैं। इसके मैंने सारे पत्ते जो है हटा दिए और चार पांच इसके नोड एरिया हैं, इनको तीन, कम से कम तीन नोड एरिया जो है मिट्टी के अंदर दबाना ज़रूरी होता है। तो इसमें हम एलोवेरा जेल या कोई फंगीसाइड जैसे हल्दी वगैरह कुछ हम इसमें लगा सकते हैं। और फिर हम इसको मिट्टी में छोटे, छोटा सा कोई गमला या पोट जो भी है अपने ले लेते हैं और उसी में हम इसमें गार्डन सॉइल लेके और उसमें हम इसको लगा देंगे और अच्छे से मिट्टी में दबा देंगे और इसमें पानी दे देंगे और छाया में इसे रखें, ज़्यादा धूप में ना रखें। और इसमें पानी डाल के और कम पानी इसमें दे और ज़्यादा मिट्टी सूखी भी ना हो। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और ऐसे हम जो है घर पर पौधे तैयार कर सकते हैं कटिंग से और जल्दी वो पौधे फूल वाले पौधे होते हैं वो जल्दी फूल देने लग जाते हैं। तो छोटे-छोटे पौधे हम तैयार कर सकते हैं।